Hello everyone, welcome to Happy Learning. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे monopolistic competition के बारे में। सबसे पहले हम इसका मीनिंग देख लेते हैं। Monopolistic competition is a type of imperfect competition. Two forms of market structure होते हैं, first perfect competition, second imperfect competition. Imperfect competition में भी हमारे पास तीन तरह की मार्केट होती है, first monopoly, second monopolistic competition और थर्ड ओलिगोपोली। अब monopolistic competition में क्या होता है कि प्रोड्यूसर जो है काफ़ी सारे होते हैं जो एक दूसरे के साथ कम्पीट करते हैं और उनका जो प्रोडक्ट होता है वो कैसा होता है, डिफ्रेंशिएटेड, मतलब एक दूसरे से अलग होता है। But their products are close substitute. Different तो होता है, उनमें स्लाइटली चेंज होता है। चेंज कैसे? कलर में चेंज हो गया, पैकेजिंग, स्टाइल, डिज़ाइन, इन सब में चेंज होना क्या होता है, डिफ्रेंशिएटेड प्रोडक्ट। लेकिन वो एक दूसरे के क्लोज सब्सटीट्यूट होते हैं। For example manufacturer of toothpaste. अब आपको पता है कि मार्केट में बहुत सारे टूथपेस्ट अवेलेबल हैं, जैसे कि कॉलगेट, पेप्सोडेंट, नीम एटसेट्रा, और भी बहुत सारी अवेलेबल है। इनमें क्या चेंजेस होते हैं? इनमें स्लाइटली चेंजेस होते हैं। इनका पर्पस तो सेम ही होता है टूथपेस्ट का, लेकिन इनमें स्लाइटली चेंज होता है, जैसे कि कलर, डिज़ाइन, पैकेजिंग, इन सब में चेंजेस होते हैं। इसलिए इस, इसलिए इसको कहा जाता है differentiated products, but they are close substitute. अब इसमें एक और चीज़ है, मान लो ये जो कॉलगेट कंपनी है, ये जो नेम है जिस भी फर्म का ये प्रोडक्ट है, अब कोई और फर्म टूथपेस्ट लेकर आ रही है, वो ये नेम नहीं यूज़ कर सकती। क्यों? क्योंकि कॉलगेट नेम उसमें मोनोपोली है उस फर्म की जिसका ये प्रोडक्ट है, तो कोई भी उसको यूज़ नहीं कर सकता, उसके मोनोपोली राइट्स हैं। लेकिन मोनोपोली होने के बावजूद भी मार्केट में कंपटीशन होता है, इसको कंपटीशन फेस करना पड़ेगा क्योंकि टूथपेस्ट बहुत सारी अवेलेबल है मार्केट में, कोई एक टूथपेस्ट नहीं अवेलेबल। इसलिए मोनोपोली के साथ साथ यहाँ पर कंपटीशन भी फेस करना पड़ता है हर एक फर्म को। इसलिए monopolistic competition में हमारे पास दो तरह के एलिमेंट्स होते हैं, कुछ एक एलिमेंट्स हमें मोनोपोली के मिलते हैं और कुछ एक कंपटीशन के। नेक्स्ट है example different soaps, Lux, Dove, Pear. अब इनमें भी स्लाइटली चेंज होता है, कैसे इनके कलर में चेंज होता है। सोप्स के तो आपने देखा होगा शेप्स भी चेंज होती है, पैकेजिंग चेंज होती है। नेक्स्ट एग्जांपल आता है retailer shop in the town. आपने खुद भी देखा होगा कि आपकी सिटी में बहुत सारे रिटेलर शॉप्स हैं, तो ये किसका एग्जांपल होता है, monopolistic competition का। नेक्स्ट बात करते हैं फीचर्स की।
फर्स्ट फीचर आता है large number of firm. Monopolistic competition में फर्म जो होती है वो काफ़ी सारी होती है और काफ़ी सारी फर्म होने के कारण इसके अंदर कंपटीशन भी काफ़ी हाई रहता है। जितनी ज़्यादा फर्म्स होंगी उतना ही कंपटीशन होगा, इसलिए यहाँ पे कंपटीशन क्या होता है, स्टिफ कंपटीशन होता है। नेक्स्ट आता है प्रोडक्ट डिफ्रेंशिएशन। ये तो अभी हमने पढ़ा कि यहाँ पर प्रोडक्ट क्या होते हैं, स्लाइटली चेंज होते हैं एक दूसरे से। Colour, packaging, style, design, quality, इन सब में क्या होता है, स्लाइटली चेंज होता है। नेक्स्ट आता है नॉन प्राइस कंपटीशन। अब नॉन प्राइस कंपटीशन क्या हुआ, हमें पता है कि monopolistic competition में लार्ज नंबर ऑफ फर्म्स होती है और जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो भी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ के होते हैं, जिसकी वजह से मार्केट में बहुत कंपटीशन रहता है। अब सेलर यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे सभी फर्म्स क्या करती हैं, एडवर्टीजमेंट करती हैं अपने प्रोडक्ट की, ताकि उनकी सेल ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज हो सके। अगर वो एडवर्टीजमेंट नहीं करेंगी तो किसी कंज्यूमर को कैसे पता लगेगा कि उनका प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है? क्यों? क्योंकि close substitute products are already available in the market, इसलिए उनको एडवर्टीजमेंट कॉस्ट बियर करनी पड़ती है हर एक फर्म को monopolistic competition में अपनी सेल को इंक्रीज करने के लिए। इसको हम बोलते हैं नॉन प्राइस कंपटीशन। नेक्स्ट आता है freedom of entry and exit. अब Perfect Competition की तरह monopolistic competition में भी कोई भी फर्म इजीली मार्केट में आ भी सकती है और जा भी सकती है, लेकिन यहाँ पे monopolistic competition में इतना इजी नहीं होता जितना कि Perfect Competition में होता है। क्यों? क्योंकि Perfect Competition में होमोजीनियस प्रोडक्ट होते हैं। आपको पता है कि अगर मार्केट में एस एन पी है, मतलब कि सुपर नॉर्मल प्रॉफिट एग्जिस्ट करता है, तो कोई भी फर्म आ जाएगी वही सेम प्रोडक्ट लेके। लेकिन मोनोपोलिस्टिक में फर्म एंटर तो कर जाएगी मार्केट में, लेकिन उसके लिए ये मुश्किल होगा डिसाइड करना कि उसको कौन सा प्रोडक्ट लेकर आना है और कौन सी वैरायटी लेकर आनी है, क्योंकि यहाँ पे प्रोडक्ट डिफ्रेंशिएशन होता है। इसलिए यहाँ पर फ्रीडम तो होता है फर्म को कि वो बहुत ईजिली आ सकती है मार्केट में और जा भी सकती है, लेकिन Perfect Competition के मुकाबले यहाँ पर थोड़ा डिफिकल्ट रहता है फर्म को, न्यू फर्म को मार्केट में एंटर करना। नेक्स्ट बात करते हैं हम Equilibrium condition की। फर्स्ट कंडीशन है M R is equal to M C, कि मार्जिनल रेवेन्यू किसके इक्वल होनी चाहिए, मार्जिनल कॉस्ट के। Second condition, marginal cost cut M R from below.
यही सेम कंडीशन हमने Perfect Competition में भी पढ़ी थी और मोनोपोली में भी पढ़ी थी। Equilibrium की कंडीशन यहाँ पर सेम रहेगी, लेकिन यहाँ पे फिगर अलग बनेगी। देखते हैं। ओ एक्स एक्सिस पे हमने क्वांटिटी लिया, ओ वाई पे हमने रेवेन्यू और कॉस्ट। ये हुई हमारी एवरेज रेवेन्यू कर्व, जिसको हम डिमांड कर्व या फिर प्राइस लाइन भी बोलते हैं। ये हुई मार्जिनल रेवेन्यू कर्व। हमें पता है कि marginal revenue curve is always less than the average revenue curve. हमने मार्जिनल कॉस्ट ड्रॉ की, यहाँ पर हमारा Equilibrium पॉइंट आ गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारी दोनों कंडीशन फुलफिल हो रही है। और यहीं पे हम लोग क्या करेंगे, क्वांटिटी फिक्स करेंगे और इस पॉइंट पे हम प्राइस फिक्स करेंगे। अब आपने ये देखा था कि मोनोपोली में भी हमने यही फिगर ड्रॉ की थी, लेकिन इसमें और उसमें क्या डिफरेंस है? जो monopolistic competition की ये जो कर्व है, इसको हम बोलते हैं, ये ऐसे बनी हुई है, इसको बोलते हैं flatter demand curve. Elastic demand curve है यहाँ पे। और जो मोनोपोली की थी वो ऐसे थी, आपको याद हो तो इसको बोलते हैं हम स्टीपर डिमांड कर्व। ये है फ्लैटर डिमांड कर्व। मोनोपोलिस्टिक की क्या सी होती है? फ्लैटर डिमांड कर्व। और मोनोपोली की कौन सी होती है? स्टीपर डिमांड कर्व। ये याद रखना। और यहाँ पे जो हमारा डिमांड कर्व होता है वो स्लोप्स डाउनवर्ड होता है। वो क्यों होता है? अब ये देखो एक बार, ये हमने बनाई प्राइस और ये हमने यहाँ पर अपनी क्वांटिटी फिक्स की। अब एक monopolistic competition में एक फर्म चाहता है कि वो अपने प्राइस राइज कर देता है, ठीक है, अगर हम प्राइस राइज कर देते हैं, लेकिन अब उसको अपनी जो सेल है वो कुछ एक सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी, तो उसको सेल क्या करनी पड़ेगी? कम करनी पड़ेगी। अगर वो प्राइस ज़्यादा करता है तो उसको सेल कम करनी पड़ेगी, और अगर वो प्राइस कम करता है तो उसकी सेल ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी। अगर हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करें तो ये बनेगी हमारी डिमांड कर्व। ये है डिमांड कर्व स्लोपिंग डाउनवर्ड। और अब ये ऐसा क्यों करता है? क्यों? अगर वो प्राइस राइज करता है, उसे अगर सेक्रीफाइस नहीं की अपनी सेल को, तो कस्टमर क्या हो जाएँगे? शिफ्ट हो जाएँगे किसी और सेलर पे, क्योंकि यहाँ पे क्लोज सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है, जिसकी वजह से डिमांड का स्लोप डाउनवर्ड रहता है कि अगर उसको अपना प्राइस बढ़ाना है तो उसको अपनी सेल को सेक्रीफाइस करना ही पड़ेगा। क्लियर है? अब बात करते हैं हम Equilibrium पॉइंट की शॉर्ट रन में। Short run equilibrium, आपको याद होगा कि Perfect Competition में, मोनोपोली में हमने तीन केसेस के बारे में बात की थी short run equilibrium में।
हमने बात की थी सुपर नॉर्मल प्रॉफिट की, नॉर्मल प्रॉफिट की और लॉस की। monopolistic competition में भी हम यही तीन सिचुएशन फेस करते हैं शॉर्ट रन में। फर्स्ट पढ़ते हैं, हमने ओ एक्स एक्सिस पे लिया आउटपुट, ओ वाई पे रेवेन्यू और कॉस्ट। ये हमने ड्रॉ की average revenue curve, marginal revenue curve और शॉर्ट रन मार्जिनल कॉस्ट। जहाँ पे ये कट कर रही है marginal revenue is equal to marginal cost, यहाँ पर हमारा आ जाएगा Equilibrium पॉइंट और इसी पॉइंट पे हम फिक्स करेंगे हमारी आउटपुट और प्राइस। अब हम ड्रॉ करेंगे एवरेज कॉस्ट, क्योंकि सुपर नॉर्मल प्रॉफिट के फिगर बना रहे हैं हम, तो हमने ड्रॉ किया हमारा शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट। और एक और चीज़, यहाँ पे जो एस एम सी है, शॉर्ट रन मार्जिनल कॉस्ट जो है, वो हमेशा शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट की कर्व को उसके मिनिमम पे कट करती है। यहाँ पर ये देखो कि शॉर्ट रन मार्जिनल कॉस्ट, जो मार्जिनल कॉस्ट है वो एवरेज कॉस्ट को उसके मिनिमम पॉइंट पे हमेशा कट करती है और आपको फिगर ड्रॉ करते वक्त ये याद रखना है। अब एवरेज कॉस्ट हमारी यहाँ कट कर रही है तो इसका मतलब हमारी कॉस्ट कितनी आ रही है, ओ आर, और हमारा प्राइस कितना है, ओ पी। हमारा प्राइस यहाँ पे ज़्यादा है तो इसका मतलब ये एरिया क्या हो गया, शेडेड एरिया हमारा सुपर नॉर्मल प्रॉफिट, क्योंकि एवरेज रेवेन्यू या फिर हम इसको प्राइस भी बोल सकते हैं, एवरेज रेवेन्यू या फिर price is greater than AC, price ज़्यादा है, कॉस्ट हमारी कम है, तो हमें क्या हो रहा है, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। नेक्स्ट बात करते हैं हम नॉर्मल प्रॉफिट की। ओ एक्स एक्सिस पे हमने आउटपुट लिया, ओ वाई पे रेवेन्यू और कॉस्ट। ये हमारी डिमांड कर्व हो गई जो हमारी एवरेज रेवेन्यू कर्व भी है। मार्जिनल रेवेन्यू कर्व, हमने short run marginal cost curve बनाई, Equilibrium पॉइंट फाइंड आउट किया, यहाँ पे हमने अपनी क्वांटिटी फिक्स की और प्राइस फिक्स किया, और ये हमने ड्रॉ किया शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट। ये कट हो रही है एवरेज रेवेन्यू को एट पॉइंट क्यू पे। इसका मतलब क्या हुआ, ये हमारा नॉर्मल प्रॉफिट। क्यों? क्योंकि एवरेज रेवेन्यू किसके इक्वल आ रहा है यहाँ पे, एवरेज कॉस्ट के। अब हम थर्ड केस के बारे में बात करते हैं। ओ एक्स एक्सिस पे आउटपुट, ओ वाई पे रेवेन्यू और कॉस्ट। एवरेज रेवेन्यू कर्व बनाई, मार्जिनल रेवेन्यू कर्व बनाई, short run marginal cost curve हमने ड्रॉ की। यहाँ आ गया हमारा Equilibrium पॉइंट, क्वांटिटी फिक्स की, प्राइस फिक्स किया।
हमने बनाई शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट। अब देखो यहाँ पे प्राइस हमारा ओपी है, लेकिन हमारी कॉस्ट कहाँ जा रही है, ये तो बहुत ऊपर जा रही है, मतलब कि यहाँ पर एट पॉइंट एच पे आ रही है यहाँ पे, तो हमारी कॉस्ट कितनी है, ओ जी। तो ये एरिया हमारा शेडेड क्या हो गया, लॉस। जब हमारी एवरेज रेवेन्यू या फिर हम कहें कि प्राइस जो है वो कम हो जाता है एवरेज कॉस्ट से, तो हमें क्या होता है, लॉस। प्राइस था हमारा ओपी, लेकिन हमारी कॉस्ट कितनी आई थी, ओ जी, तो हमें क्या हो रहा था, लॉस। ये तो तीन केसेस थे हमारे शॉर्ट रन के। शॉर्ट रन Equilibrium में हमें तीन केसेस फेस करने पड़ते हैं, super normal profit, normal profit और लॉस। अब बात करते हैं हम Long run Equilibrium की। आपको याद होगा Perfect Competition में Long run Equilibrium हमें कहाँ मिलता था, वहां पर हमें सुपर नॉर्मल प्रॉफिट नहीं होता था लॉन्ग रन में, होता था, लेकिन जो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट था वो हमारा नॉर्मल प्रॉफिट बन जाता था, और जो लॉस था वो भी लॉस वापस बैक होके नॉर्मल प्रॉफिट पर आ जाता था। क्यों? क्योंकि वहाँ पे फ्रीडम ऑफ एंट्री और एग्जिट था। लेकिन मोनोपोली में फ्रीडम नहीं थी एंट्री और एग्जिट की, वहाँ पे बैरियर्स होते हैं कि वहाँ पे कोई भी इतना ईजिली फर्म एंटर नहीं कर सकती मार्केट में, तो वहाँ पर हमें दो केसेस फेस करने पड़ते हैं लॉन्ग रन में, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट और नॉर्मल प्रॉफिट के। अब बात आती है मोनोपोलिस्टिक की। ओ एक्स एक्सिस पे हमने आउटपुट लिया, ओ वाई पे हमारा रेवेन्यू और कॉस्ट। एवरेज रेवेन्यू कर्व जिसको हम डिमांड कर्व भी बोलते हैं, मार्जिनल रेवेन्यू कर्व ड्रॉ किया, Long run marginal cost, यहाँ आ गया हमारा Equilibrium पॉइंट जहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू मार्जिनल कॉस्ट के इक्वल इक्वल आ रही है। यहाँ पर हमने अपना क्वांटिटी फिक्स की, प्राइस डिसाइड किया। अब हम ड्रॉ करेंगे long run average cost curve. ये हमारी हुई long run average cost curve. इसका मतलब क्या हुआ कि हमें यहाँ पर नॉर्मल प्रॉफिट मिलता है। मोनोपोलिस्टिक के केस में भी हमें Perfect Competition की तरह लॉन्ग रन में नॉर्मल प्रॉफिट का केस मिलता है सिर्फ, ना तो एस एन पी मिलती है और ना ही लॉस। अगर एस एन पी मिलती भी है तो यहाँ पर फ्रीडम है किसी भी फर्म को एंटर करने की। अगर उनको पता लग गया कि मार्केट में सुपर नॉर्मल प्रॉफिट एग्जिस्ट करता है तो नई फर्म एंटर हो जाएगी और वो तब तक एंटर होती रहेंगी जब तक कि एस एन पी हमें नॉर्मल प्रॉफिट में कन्वर्ट नहीं होगा। और अगर लॉस हो रहा है किसी फर्म को, वो तब तक एग्जिट करती रहेंगी, फर्म मार्केट से जाती रहेंगी जब तक कि हमारा लॉस वापस से नॉर्मल प्रॉफिट में नहीं आ जाता। क्लियर है? यही सेम हमारा Perfect Competition में था।
अब यहाँ पर एक और चीज़ आती है, अगर हम यहाँ पर Perfect Competition की बात करें इसी फिगर में, तो यहाँ पे हमारा क्वांटिटी फिक्स होगा, यहीं पे क्वांटिटी फिक्स होता है, और यहाँ पे हमारा ये क्या थी हमारी प्राइस लाइन, या फिर हम बोले मार्जिनल रेवेन्यू और एवरेज रेवेन्यू कर्व जो है Perfect Competition में सेम होती है। यहीं पे हमारा Equilibrium पॉइंट था जहाँ पे हम आउटपुट फिक्स करेंगे, Perfect Competition की बात कर रही हूँ, और यहाँ पर प्राइस। अब देखो यहाँ पर हम प्राइस फिक्स करते हैं अगर, तो इसमें और मोनोपोलिस्टिक में डिफरेंस देखो कि मोनोपोलिस्टिक में प्राइस ज़्यादा होता है, क्वांटिटी कम। ये रहा प्राइस ओ पी और क्वांटिटी है ओ एम मोनोपोलिस्टिक में। और अगर हम Perfect Competition की बात करें तो ये ज़्यादा है, इतना हमारा प्राइस और ये हमारी क्वांटिटी ज़्यादा, मतलब कि price is higher in the monopolistic competition than perfect competition, but quantity is lower in monopolistic competition than in perfect competition. Price ज़्यादा होता है मोनोपोलिस्टिक में, क्वांटिटी कम मिलती है, और Perfect Competition में प्राइस कम होता है और हमारी क्वांटिटी ज़्यादा होती है, मतलब आउटपुट हमारा ज़्यादा होता है। अब इस चीज़ को क्या बोलेंगे, ये जो डिफरेंस आ रहा है हमारा, इसको हम बोलते हैं एक्सेस कैपेसिटी, जो कि हमें monopolistic competition में लॉन्ग रन में देखने को मिलता है। एक्सेस कैपेसिटी इसको बोलते हैं हम अनयूज कैपेसिटी, मतलब कि एक Perfect Competition ही ऐसा मार्केट है जिसके अंदर हमारे जो रिसोर्सेज है वो अफेक्टिवली ऑप्टिमम यूज होते हैं, लेकिन मोनोपोलिस्टिक में ऐसा नहीं होता, इसलिए यहाँ पे एक्सेस कैपेसिटी का कंसेप्ट आता है। क्लियर है आपको कि ये जो है डिफरेंस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस, ये क्या हुआ, एक्सेस कैपेसिटी का कंसेप्ट हुआ है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Bye bye, take care.